हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर ए के आज़ाद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Medical Dost। दोस्तों, मुझे आए दिन कम, कमेंट आते हैं, ईमेल्स आते हैं और लोगों की ये बहुत आ, कोशिश रहती है कि कोई एक अच्छा भूख बढ़ाने के सिरप के बारे में बता दूँ। और दोस्तों, वैसे तो भूख बढ़ाने के लिए ढेर सारे सिरप मार्केट में आते हैं, लेकिन सभी का रिजल्ट उतना अच्छा नहीं मिलता। बहुत से लोग इस्तेमाल करते हैं और उनको कोई फायदा नहीं दिखता। तो दोस्तों, इस वीडियो में एक बहुत ही बेहतरीन सिरप के बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे, जो ही जो कि आपकी मरी हुई भूख को जगा देता है। आप कुछ भी खा लें दोस्तों, कुछ भी खा लें, तुरंत पचा देता है। दोस्तों, बहुत से लोगों की ये शिकायत रहती है कि कुछ कड़ी चीजें खा खा लिया तो पच नहीं रहा है, तुरंत गैस की शिकायत होने लगती है, तुरंत एसिडिटी की प्रॉब्लम होने लगती है, तुरंत डकार आने लगता है, उल्टी जैसा होने लगता है, या हवा पास सही तरीके से नहीं होता, पेट भारी भारी सा लगता है। तो इन तरह की समस्याओं को ठीक करने के लिए जो मैं बेहतरीन सिरप बता रहा हूं दोस्तों, इसकी कीमत भी काफी कम है, मात्र 200 सौ एम एल का बॉटल आपको एक सौ तीस रुपए में मिल जाता है और ये इजीली आपके किसी भी आसपास मेडिकल स्टोर से आप खरीद सकते हैं। और ये सिरप काफी इफेक्टिव है दोस्तों, ये आपके डाइजेशन प्रॉब्लम को काफी अच्छा कर देता है। अगर डाइजेशन प्रॉब्लम काफी वीक है, आप कुछ भी कड़ा चीज खा लेते हैं, हजम नहीं हो पाता, ऐसा लगता है कि पेट में पड़ा हुआ है और दोबारा भूख नहीं लगती और भूख बिल्कुल मर गई है, तो दोस्तों इन तरह के लोगों में यह भी देखने को मिलता है, जब आपकी भूख धीरे धीरे खत्म होती है, वो आपका डाइजेशन प्रॉब्लम की वजह से ये समस्या आती है। भूख जब खत्म तो दोस्तों आपके बॉडी में विटामिन्स, मिनरल्स, आयरन, कैल्शियम की कमी काफी ज्यादा देखने को मिल जाती है और आपका शरीर बिल्कुल सुस्त पड़ जाता है। आप दिन भर बिस्तर पर लेटे रहते हैं, किसी काम करने में मन नहीं आता, मन नहीं लगता और आए दिन आपको चक्कर की शिकायत होती है। आप इधर उधर मेडिकल स्टोर पे जाते हैं, वो कोई भी जेनेरिक दवा आपको पकड़ा देता है, लेकिन जब आप उसे घर लेके आते हैं तो वो भी दवा काम नहीं करता। तो दोस्तों, मैं ये कहना चाहूंगा कि अगर आपको डाइजेशन प्रॉब्लम की शिकायत है, भूख ना लगने की समस्या है, बार बार उल्टी या मतली या गैस बनने की समस्या है, तो आप किसी अच्छे डॉक्टर से दिखाएं, वो आपकी समस्या को समझकर आपको अच्छा सिरप देगा और आपकी समस्या दूर हो जाएगी। लेकिन दोस्तों मैं बता दूं, इंडिया में बहुत से गरीब लोग हैं, उनके पास इतने पैसे नहीं होते कि किसी बड़े डॉक्टर को दिखाएं। डॉक्टर के पास जाने का मतलब कि हजार पंद्रह सौ रुपया खर्च होना, और इसी पैसे के बचाने के चक्कर में लोग इधर उधर भटकते हैं। लेकिन दोस्तों, मैं इस वीडियो में जो सिरप बता रहा हूं, ये आप चाहें तो किसी डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं इस सिरप को इस्तेमाल करने के लिए, या फिर अगर नहीं लेते तब भी आपके बॉडी पे कोई साइड इफेक्ट नहीं पहुंचाता। टोटल बेहतरीन फार्मूले द्वारा तैयार किया गया है। तो चलिए दोस्तों, ज्यादा देरी ना करते हुए उस सिरप के बारे में आपको पूरी जानकारी दे देते हैं। तो स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, यह है दोस्तों Velzimax Syrup, जो कि दो सौ एम एल के पैक में आता है। प्राइस एक सौ तीस रुपये देखने को मिलती है। और फार्मूले की बात करें तो ये फंगल डाइजेस्टिव एंड पेप्सिन ये सिरप है दोस्तों। ये बेसिकली आपके आ, पेट में अगर इंजाइम ना बनने की समस्या है, जिससे आप कुछ भी खाते हैं खाना पेट में पड़ा रहता है, पचता नहीं, पचता नहीं और ना पचने की वजह से आपके पेट में ही खाना सड़ने लगता है, जिससे आपको बार बार खट्टी खट्टी डकारें आती हैं, बार बार मतली जैसा होता है और आप जब हवा पास करते हैं तो उसमें भी काफी बदबू रहता है। तो ये खाना ना पचने की वजह से इन तरह की समस्याएं आपको देखने को मिलती हैं दोस्तों। अगर आप दोस्तों मैं जो सिरप बता रहा हूं जिसका नाम है Velzimax Syrup, जो कि स्क्रीन पे आपको शो हो रहा होगा, अगर आप ये सिरप लियाकर मात्र कुछ दिन इस्तेमाल कर लेते हैं तो दोस्तों मैं बता दूं, आप अगर कोई भी कड़ा चीज खा लें, जैसे कि मटर चना बहुत से लोगों को हजम नहीं होता, कोई भी कड़ा चीज खा लें फौरन आपके पेट में पच जाता है और उसी पचे हुए खाना का निचोड़ आपके बॉडी में लगने लगता है, जिससे आपकी बॉडी पहले सुस्त रहती थी तो सुस्ती दूर हो जाती है, कमजोरी आपकी खत्म हो जाती है, चक्कर आने की समस्या दूर हो जाती है और आपके बॉडी में अगर विटामिन, मिनरल्स, आयरन, कैल्शियम की कमी है तो वो भी दूर हो जाता है। गाल अंदर की तरफ धसे हुए हैं थे तो वो भी फूलने लगते हैं, यानी कि पूरी पर्सनालिटी आपकी बदल जाती है और आपके शरीर सुडौल और सुंदर दिखने लगता है। दोस्तों अगर आपको Velzimax Syrup आसपास ना मिले तो आप अरिस्टोजाइम सिरप भी ले सकते हैं, दोनों का काम सेम है, वो हो सके थोड़ा सा महंगा पड़े, ये थोड़ा सा सस्ता था। तो ये सिरप दोस्तों मैं बता दूं, आ, बच्चे हों, बड़े हों, बुजुर्ग, सभी लोग इस्तेमाल करके अपने डाइजेशन प्रॉब्लम की समस्या को दूर कर सकते हैं। दोस्तों कई बार हमारे पेट में इंजाइम जो है सही तरीके से नहीं बनता, इंजाइम ही हमारे खाने को छोटे छोटे टुकड़े में पचाता है और पचाने के बाद उसे मल बनाकर बाहर निकालता है। तो जब इंजाइम आपके पेट में नहीं बनेगा तो उस वक्त आपको एक्सटर्नल इंजाइम लेने की जरूरत पड़ती है। तो वही सिरप है Velzimax Syrup. आप एक्सटर्नल जब इंजाइम लेते हैं तो आपको भूख भी बहुत ज्यादा लगता है और जो भी खाते पीते हैं वो शरीर में अच्छी तरह से पच जाता है और उसी खाने का निचोड़ आपके बॉडी में लगने लगता है। तो इसे शुगर के पेशेंट नहीं ले सकते हैं क्योंकि ये शुगर फ्री नहीं है। वो लोग अगर लेना चाहते हैं तो अगर उनको कोई भी इंजाइम सिरप जो शुगर फ्री मिल जाए या इसका टेबलेट भी आता है वो ले वो लोग शुगर के पेशेंट इस्तेमाल कर सकते हैं।
दोस्तों मैं बता दूं, वेलजाई Velzimax Syrup अगर आप आ, कुछ दिन इस्तेमाल कर लेते हैं, मतलब एक दो फाइल इस्तेमाल कर लेते हैं, तो ये आपकी भूख ना लगने की समस्या को जड़ से खत्म कर देता है। जो भी खाते पीते हैं फौरन पच जाता है। उल्टी अगर आ रही थी, बार बार मतली आ रहा था, वो भी ठीक हो जाता है। अगर आपको कब्ज की शिकायत थी, यानी कि पेट सही तरीके से साफ नहीं होता था, तो वो भी समस्या आपकी ठीक हो जाती है। या खाना खाते ही फौरन आप टॉयलेट की तरफ भागते थे दिन भर में चार पांच मरतबा, तो ये भी समस्या आपकी ठीक हो जाती है। इतना जबरदस्त ये सिरप काम करता है। लेना कैसे है जानना बेहद आपके लिए जरूरी है। तो इसे जो है एडल्ट में 10 से 15 एमएल दिन में दो बार दे सकते हैं। बच्चों में पिलाना चाहते हैं तो 5 एमएल दिन में दो बार दे सकते हैं। और साइड इफेक्ट की बात करें तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। इसे कब लेना चाहिए? आप खाना खाने के आधे घंटे पहले आप इस सिरप को ले लें और उसके बाद कोई भी खाना खाएं, फौरन पच जाएगा, कोई एसिडिटी नहीं होगा, कोई जलन नहीं होगा। तो ये था दोस्तों Velzimax Syrup के बारे में सब कुछ। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको काफी अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को जरूर लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।